नमस्कार दोस्तों, खेल न सिर्फ सामाजिक सौहार्द को बढ़ावा देते हैं बल्कि खेलों से बच्चे के बौद्धिक और शैक्षिक स्तर में भी बढ़ोतरी होती है। लेकिन पिछले कुछ समय से क्योंकि कोरोना का काल चल रहा है, इस वजह से जहां सभी सेवाएं, सभी कार्य बाधित हो रहे हैं, वहीं खेल प्रतिस्पर्धाएं भी बाधित हो रही है। इन्हीं बातों को देखते हुए बजरंगी गौ सेवा समिति और राजस्थान एसोसिएशन जूडो के द्वारा यहां Gopalpura सुजानगढ़ तहसील के Gopalpura ग्राम में यहां पंचायती भवन में इस वक्त मौजूद है, जहां पर एक प्रतिस्पर्धाओं के लिए बच्चों को तैयार करने के लिए जो जूडो में जो बच्चे हैं, जो आसपास जयपुर वगैरह और आसपास के इस लोकल क्षेत्र में जो बच्चे जूडो खेलने में हैं, उन बच्चों को और भी अच्छी तरह से उनको तैयारियां की जा सके ताकि वो आने वाले समय में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र के अंदर अपना एक बेहतर प्रदर्शन कर सके। इन्हीं भावनाओं के साथ यहाँ पर ग्राम पंचायत Gopalpura में एक कैंप लगाया गया है, शिविर लगाया गया है और पिछले 7 से ज़्यादा दिवस से यहाँ बच्चों को ट्रेनिंग करवाई जा रही है। आइए आज के इस कार्यक्रम का हम अवलोकन करते हैं। मैं हूं नागेश कुमार कौशिक, आप देखना शुरू कर चुके हैं KDH Rajasthan और आज के इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि हैं ग्राम पंचायत Gopalpura की सरपंच सविता जी राठी और dungar balaji dham के महंत तनसुख दास जी स्वामी। आइए अंदर चलते हैं। राजस्थान जूडो एसोसिएशन और बजरंगी गौ सेवा समिति के संयुक्त तत्वावधान में बच्चों को जूडो में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक तैयारी करवाई जा सके, इसलिए ये कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित किया गया है। Gopalpura में पंचायत भवन का दृश्य आप देख रहे हैं और ग्रामवासी यहाँ पर मौजूद हैं हौसला अफजाई के लिए। कार्यक्रम का मुख्य आतिथ्य करने के लिए उपस्थित हैं ग्राम पंचायत Gopalpura के सरपंच सविता जी राठी और dungar balaji dham के महंत तनसुख दास जी स्वामी। कार्यक्रम अब से कुछ ही क्षणों में आरंभ हो रहा है।
आप पधारें और हमारे गांव के प्रसन्न महंत श्री तनदास जी महाराज जी का माल्यार्पण, तनदास जी महाराज जी का माल्यार्पण कर स्वागत अभिनंदन करें।
सविता जी राठी सरपंच साहब का स्वागत अभिनंदन कर रही है जसोदा दी सैनी। सविता जी राठी का स्वागत अभिनंदन किया जा रहा है। मुख्य अतिथि हैं आज के कार्यक्रम में
मुकुल का माल्यार्पण कर स्वागत अभिनंदन करें।
महंत तनसुख दास जी स्वामी का स्वागत अभिनंदन किया जा रहा है माला पहनाकर मुकुल सिंह जी के द्वारा, जो कि एक्सीलेंस जूडो एकेडमी के
सुरेंद्र सिंह जी राठौड़ साहब सरपंच बालेरा,
अध्यक्ष हैं। और बालेरा सरपंच साहब राठौड़ साहब का स्वागत अभिनंदन किया जा रहा है।
स्वागत अभिनंदन किया जा रहा है।
गणपत दास जी का स्वागत अभिनंदन किया जा रहा है महावीर जी सांखला के द्वारा। ओम जी का स्वागत किया जा रहा है पूर्व सरपंच का। विक्की जी परावा के द्वारा स्वागत अभिनंदन किया जा रहा है रायका साहब का।
आपसे निवेदन है, अग्रिम पंक्ति में जितने भी हमारे मेहमानगण बैठे हैं,
रामलाल जी लाहौटी का स्वागत अभिनंदन कर रहे हैं बबलू बजरंगी जी, जो कि इस कार्यक्रम के संयोजक हैं। बबलू जी बजरंगी का स्वागत अभिनंदन किया जा रहा है, बजरंगी गौ सेवा समिति के अध्यक्ष हैं।
सभी अतिथिगण मौजूद हैं और अब से कुछ ही क्षणों में प्रैक्टिस शुरू होने वाली है, जो यहाँ पर पिछले कई दिनों से शिविर चल रहा है और प्रतिभागी यहाँ पहुँच रहे हैं और प्रैक्टिस का शुरू होने वाला है प्रदर्शन। Rajasthan judo association, excellence judo academy और बजरंगी गौ सेवा समिति के संयुक्त तत्वावधान में बच्चों को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक खेलने के लिए, उनको प्रैक्टिस करवाने के लिए जूडो शिविर यहाँ पर Gopalpura ग्राम में लगाया गया है और बच्चे उसका शानदार प्रदर्शन शुरू करने वाले हैं।
हरिराम जी Gopalpura और शानदार यहाँ पर एंकरिंग की जा रही है, कार्यक्रम को संचालन किया जा रहा है।
एकेडमी के द्वारा तो मैं गांव की इस धरा पे पधारने के लिए पुनः
करण सांखला का सम्मान किया जा रहा है।
करण सांकला का सम्मान किया जा रहा है।
जिन प्रतिभागियों ने इस शिविर में भाग लिया है, ट्रेनिंग ली है, उनको सभी को सम्मानित किया जा रहा है।
और इसके पश्चात देश की लाडली बिटिया, इस देश की लाडली बिटिया शिवानी
सरपंच साहिबा सविता जी राठी और महंत तनसुख दास जी स्वामी के द्वारा
चौधरी। और इन बेटियों को देख के यूं लग रहा है कि बेटियां किसी क्षेत्र में बेटों से कम नहीं है।
प्रमाण पत्र, टी शर्ट और मेडल देकर सम्मानित किया जा रहा है, प्रोत्साहन किया जा रहा है बच्चों का। साथ में गणपत दास जी स्वामी, शिवानी चौधरी का सम्मान किया जा रहा है।
शिवानी चौधरी के लिए किसी ने कहा है कि बोए जाते हैं बेटे मगर उग जाती है बेटियां, कि बोए जाते हैं बेटे मगर उग जाती है बेटियां, खाद पानी बेटों को मगर लहलहाती है बेटियां, मेहनत करते हैं बेटे मगर पढ़ जाती है बेटियां, स्कूल जाते हैं बेटा।
सरपंच, उप सरपंच और महंत साहब के द्वारा मेडल पहनाकर शिवानी चौधरी को प्रोत्साहन स्वरूप इनाम दिया जा रहा है।
दिवांशी के लिए
दिवांशी जो कि जयपुर से है, उनका सम्मान किया जा रहा है। प्रोत्साहन स्वरूप मेडल पर प्रमाण पत्र और टी शर्ट देकर सम्मानित किया जा रहा है सभी मेहमान गणों के द्वारा, मुख्य अतिथिगणों के द्वारा।
अंजलि शेखावत से, अंजलि शेखावत जयपुर से।
निवेदन सभी से, सभी सम्मानित होने वाले
सभी प्रतिभागियों जिन्होंने भाग लिया है उनको सम्मानित किया जा रहा है।
साथियों के लिए जोरदार तालियां बजाते रहें।
सविता जी राठी सरपंच साहब के द्वारा, गणपत दास जी और तनसुख दास जी महाराज साथ में हैं।
श्रीमान भवानी शेखावत जयपुर।
सुरेंद्र सिंह जी सहयोग कर रहे हैं। भवानी जयपुर से पधारे हुए हैं।
इसी क्रम में असलम
सम्मानित किया जा रहा है जिन सभी प्रतिभागियों को सम्मानित किया जा रहा है जिन्होंने भाग लिया है। ये बच्चे कल राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश का नाम रोशन करेंगे।
सरदार शहर का लाडला असलम, जोरदार तालियां असलम के लिए।
असलम का सम्मान किया जा रहा है जो कि सरदार शहर से यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए आए हुए हैं।
हमारे चूरू का ये लाडला सरदार शहर का
सम्मान किया जा रहा है।
विजयपाल
Gopalpura पंचायत भवन का दृश्य देख रहे हैं जहाँ पर
असलम के पश्चात विजयपाल सुजानगढ़ से हैं। ये हमारा और ही सौभाग्य है कि हमारे सुजानगढ़ का लाडला विजयपाल।
बच्चों को जूडो की ट्रेनिंग के लिए सुजानगढ़ से विजयपाल का सम्मान किया जा रहा है।
इसके पश्चात अगला प्रतिभागी है गोविंद, तालियां गोविंद के लिए भी।
गोविंद का सम्मान किया जा रहा है जो सुजानगढ़ से निवासी हैं। जिन प्रतिभागियों ने भाग लिया है, बेहतर प्रदर्शन किया है, सभी को सम्मानित प्रोत्साहित किया जा रहा है।
इसी क्रम में अगला प्रतिभागी क्षितिज जयपुर और अगला प्रतिभागी सूरज सरदार शहर
क्षितिज जो कि जयपुर से यहाँ पधारे हुए हैं, उनका सम्मान किया जा रहा है। सभी खिलाड़ी प्रतिभागियों को सम्मानित किया जा रहा है।
हो रहा है, जोरदार तालियां सूरज के लिए।
सूरज का सम्मान किया जा रहा है।
और अगला लाडला मनोज प्रजापत
सभी खिलाड़ियों को सम्मानित किया जा रहा है। मनोज प्रजापत का सम्मान किया जा रहा है।
डोंगरास का, यानी हमारे पड़ोसी आई, हमारे पड़ोसी ग्राम पंचायत डोंगरास आथुना का लाडला, जोरदार तालियां सुभाष नाई के लिए।
सुभाष नाई का सम्मान किया जा रहा है जो कि डूंगरास गांव से हैं और शानदार प्रदर्शन, बहुत अच्छी प्रैक्टिस रही।
और अब मैं जूडो के क्षेत्र में एक अलग ही कीर्तिमान स्थापित करने वाले मुकुल सिंह जी सम्मानित हो रहे हैं, जोरदार तालियां।
मुकुल सिंह जी का सम्मान किया जा रहा है जो कि एक्सीलेंट जूडो एकेडमी के कोच हैं। यहाँ कोच की भूमिका निभाते हुए बच्चों को शानदार प्रदर्शन के लिए तैयार किया गया।
पुनः मुकुल सिंह जी सहित पूरी टीम का हृदय से आभार।
कोच का रोल बहुत अहम होता है। सभी प्रतिभागी जिन्होंने यहाँ खेल में भाग लिया, शानदार प्रदर्शन किया, सभी प्रतिभागियों को यहाँ सम्मानित किया गया। Gopalpura gram panchayat पंचायत भवन का आप दृश्य देख रहे हैं जहाँ पर आज इस शिविर का समापन किया गया है। मुख्य अतिथि जिसमें सरपंच सविता जी राठी और महंत डूंगरधाम के तनसुखदास जी महाराज स्वामी जी और बजरंगी गौ सेवा समिति के सभी सदस्यगण उपस्थित हैं। और एक्सीलेंट जूडो एकेडमी जयपुर के द्वारा कोच किया गया इस पूरी और जयपुर से खिलाड़ी भी यहाँ बुलाए गए। ग्राम पंचायत भवन Gopalpura का दृश्य देख रहे हैं जहां पर खेलों को बढ़ावा देने के लिए एक जूडो की प्रैक्टिस का शानदार शिविर यहां पर लगाया गया। और मेरे साथ में इस वक्त मौजूद हैं जो प्रखर वक्ता हैं, समाज सेवी हैं और यहां Gopalpura gram panchayat से सरपंच भी हैं सविता जी राठी। उनसे बातचीत करते हैं। आप खुद एक समाज सेवी हैं, सबसे पहले मैं आपसे यही सवाल करना चाहूँगा कि जो खेल हैं वो हमारे समाज में सौहार्द को किस तरह बढ़ावा देते हैं?
खेल हर प्रकार से सौहार्द को इस रूप में बढ़ावा देते हैं कि खेल से जिस प्रकार से शारीरिक विकास होता है, उस विकास में जो भी बच्चा है, विद्यार्थी है या खेल खिलाड़ी है, उसके मानस तल का भी विकास होता है, क्योंकि वो जब मैदान में जाता है तो एक बहुत ही वृहद मानस स्तर को लेके जाता है, जहां उसे समझ में आता है कि चाहे हार हो या जीत हो, लेकिन मैदान के अंदर कूदना भी एक बहुत बड़ी विशाल उसका कदम, सशक्त कदम होता है। तो जब मानव व्यक्ति अपने व्यक्तित्व के उस चरम पर पहुंचता है जहां उसे समझ आती है कि क्या दौड़ना है और किस प्रकार से क्रियाकलाप करके उसे उस वृहद को प्राप्त करना है, तो वैसा ही चरम समाज के विकास को चाहिए, जहां पर व्यक्ति सूक्ष्म रूप से नहीं वृहद तरीके से देखने को मिले, तभी जाकर समाज का विकास होगा। और ये खेल के द्वारा ही इस वृहद का विकास व्यक्तित्व में हो सकता है।
बिल्कुल, खेलों के द्वारा सामाजिक जो सौहार्द है वो आपस में बढ़ता है। और भी मैं आपसे एक सवाल यहाँ पर चाहूँगा कि एक जैसे खेल, गाँव के अगर खेलों की बात करें तो कबड्डी है, दौड़ है, खो खो है, इस तरह के खेल यहाँ पर खूब आयोजित होते हैं। आप ग्राम सरपंच भी हैं। ये इस तरह का जो जूडो है जो अपने आप में आत्मरक्षा, प्रतिरक्षा और आक्रमण भी सिखाता है और एक खेल भी है, तो इस तरह को, इस नवाचार, इस नए खेल को आप अपने गाँव में देखते हैं तो क्या पाते हैं?
बिल्कुल, आज के समय की बहुत बड़ी आवश्यकता है। जब हम अभी बहुत ही विभत्स तरीके से मनीषा जो अपराध हमने देखा है, एक घृणा दिखाई देती है, एक विभत्सता दिखाई देती है, ऐसे समय में मैं चाहूँगी कि हमारी बच्चियाँ जूडो खेलें, अपने आत्मरक्षा में कराटे सीखें, और तभी संभव हो सकता है वो अपनी आत्मरक्षा का कायम कर सके।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। साथ में मेरे साथ में महंत तनसुख दास जी स्वामी जी भी हैं जो कि डूंगर धाम के संत हैं। क्या आशीर्वाद, आशीर्वचन कहना चाहेंगे?
खेल है, बच्चा आपके सुरक्षा के लिए बहुत बढ़िया खेल रहा है, ठीक है, मैं तो आशीर्वाद है।
मैं तो वीर बालाजी का भगत है, श्री डूंगर बालाजी, वीर बालाजी, और जिनकी वीरता की अक्षुण्णता हमेशा इन बच्चों के साथ रहे।
मुकुल सिंह जी मेरे साथ में हैं जो जयपुर से यहाँ पधारे हुए हैं। यहाँ Gopalpura जैसे छोटे से गांव में आपने इस खेल के आयोजन में कोच की भूमिका निभाई। आप खुद कोच हैं, ट्रेनिंग करते हैं, बच्चों को ट्रेंड करते हैं, तो और खेलों के बजाय आप जूडो को किस तरह से अलग देखते हैं?
सर इसमें सेल्फ एक्चुअली क्या सेल्फ डिफेंस का है, अभी देखा जा रहा है, मतलब जो जनरेशन है सेल्फ डिफेंस के ये जो आजकल चल रहा है गैंग रेप वगैरह, तो इसमें ये एक अलग भूमिका निभा रहा है। मतलब आपको एक नौकरी का वे दे रहा है, दोनों वे दे रहा है, सेल्फ डिफेंस भी दे रहा है, आगे बढ़ने का प्रोस्पेक्टिव भी दे रहा है। आप चाहें तो गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं इससे, इसीलिए। और ये रूरल एरिया में क्या स्टेमिना ज़्यादा है बच्चों में, कैपेबिलिटी ज़्यादा है, लर्निंग पावर।
तो आपने यहाँ पर जैसे बच्चों को सिखाया है, यहाँ आसपास के सुजानगढ़ और आसपास के गांव के बच्चे भी मैंने भी देखा था, उनको सम्मानित किया गया था। तो आप जयपुर से भी अपने बच्चे लेकर के आए हैं, तो इन बच्चों में क्या आप देखते हैं कि किस तरह से ये बच्चे आगे बढ़ पाएंगे और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नाम रोशन कर पाएंगे?
हाँ बेसिक बिल्कुल सर कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ के बच्चों में कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, स्टेमिना बहुत ज़्यादा है। सिटी के बच्चों को इसलिए लाए क्योंकि उनके पास टेक्निक्स हैं, इन लोगों के पास पावर है, तो दोनों का कॉम्बिनेशन बना के एक नया मतलब प्लेयर बनाया जा रहा है ताकि वो स्टेट लेवल पे, नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे प्रदर्शन कर सके।
बिल्कुल, खेल जहां सामाजिक सौहार्द को बढ़ावा देते हैं, वहीं आत्मरक्षा ये जूडो जैसा खेल सिखाता है और आक्रमण करना भी सिखाता है, अपनी आत्मरक्षा भी सिखाता है। ऐसे खेलों की महती आवश्यकता आज के समय में सभी को है। बच्चों को आज ऐसे खेल सिखाने चाहिए जो कि बच्चों के सिर्फ शारीरिक और बौद्धिक दोनों विकास में सहयोगी भी हैं। और आज जो खेल की महत्वपूर्ण भूमिका आप सभी जानते हैं, लेकिन कोरोना की वजह से खेल की भूमिकाएं भी कुछ कम हो गई, कुछ प्रैक्टिस भी कम हो गई, लेकिन ये प्रैक्टिस कम नहीं हो, इसलिए यहाँ ग्राम पंचायत Gopalpura में बच्चों को ट्रेनिंग शिविर के लिए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक बच्चों को तैयार करने के लिए एक शिविर लगाया गया। बहुत बहुत धन्यवाद की पात्र हैं यहाँ की सरपंच साहिबा सविता जी राठी। यह था विशेष कार्यक्रम हमारा खेलों को लेकर के। मैं हूँ नागेश कुमार कौशिक, अपने कैमरामैन सहयोगी सारोठिया से।